aloo soyabean की एकदम मस्त सब्ज़ी हम बनाने वाले हैं। मतलब इस तरीके से फ्रेंड्स आपने बना लिया ना तो आप अपनी उंगलियाँ चाटते रह जाओगे। बहुत ही आसान तरीका मैं बताने वाली हूँ आपको, जिससे कि आपकी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी एक बार में ही। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है ना कि soyabean को फूलने के लिए छोड़ देना है कम से कम आधे घंटे के लिए। अगर आप जल्दी बनाना चाहते हो, मतलब थोड़ा जल्दी है, तो आप क्या करें कि इसे थोड़ा सा गुनगुना पानी में soyabean को डाल दें, दस मिनट में ही ये फूल कर रेडी हो जाएगी। अगर नॉर्मल पानी में आप इसे रखेंगे तो कम से कम आपको आधा घंटा का समय तो लग ही जाएगा। तो देखिए, मैंने ना इसे नॉर्मल पानी में ही रखा है तो आधा घंटा का टाइम लगा और देखिए फूल कर बिल्कुल रेडी हो गई। इस तरीके से पानी निचोड़ देना है आपको और अलग प्लेट में आपको इसे अलग कर लेना है। अब देखिए, एक प्लेट में मैंने अलग निकाल लिया है। अब क्या करेंगे ना कि सबसे पहले हम मसाला को रेडी करेंगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पर सूखी लाल मिर्च लिया है, लहसुन की कलियाँ और अदरक का टुकड़ा लिया है। यहाँ पर ले लेंगे हम काली मिर्च और जीरा। इसका क्या करेंगे, फाइन पेस्ट हम तैयार कर लेंगे। तो चलिए, ये तो हो गया मसाला हमारा। अब फटाफट हम नेक्स्ट प्रोसेस देख लेते हैं। हम चढ़ाएंगे कढ़ाई, यहाँ पर डाल देंगे हम सरसों का तेल। तो फ्रेंड, जब हम सब्जी बनाते हैं ना तो रिफाइन ऑयल वगैरह इस्तेमाल ना करें, सरसों का तेल में बनाए बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी और हेल्दी भी होती है सरसों का तेल। तो देखिए, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि हम soyabean का जो पानी निचोड़ कर रखे थे ना अलग, बस उसको डाल देना है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है ना कि जब आप soyabean को फ्राई करें तो यहाँ पर फ्लेम हाई रखें, मतलब तेल एकदम धुआंधार गर्म होना चाहिए। तो इस तरीके से जब soyabean भूनेंगे आप बिल्कुल गरम गरम तेल में, तो क्या होगा कि कढ़ाई के तले चिपकेगी नहीं। तो ये फ्रेंड्स खास ट्रिक थी, मतलब तेज़ फ्लेम में आपको soyabean को इस तरीके से ना भून लेना है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर लेना है, कलर इसका हल्का सा चेंज हो जाना चाहिए। ये देखिए, अब हम इसको निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप देख ही सकते हो कढ़ाई कितनी साफ लग रही है, ये देखिए। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे कि वापस इसमें हम सरसों का तेल डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे फोरन। तो मतलब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम पच फोरन का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके पास पच फोरन ना हो तो आप क्या करें, देखिए मैं आपको बता देती हूँ कि इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जीरा, मेथी के दाने, सरसों, सौंफ और अजवाइन, बस इसी को आपको क्या करना है, एक एक चुटकी लेना है और मिला देना है, आपका पचफोरन बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अब देखिए, यहाँ पर मैंने डाल दिया एक सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता। मतलब फ्रेंड्स, ये जो आपने फोरन डाला है ना, इसे आप पांच तरीके के करके डालिएगा, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। और देखिए, यहाँ पर मैंने डाल दिया है मीडियम साइज़ के दो बारीक कटे हुए प्याज, मतलब इस मैंने इसे लंबे लंबे भागों में कट कर लिया है। क्या करेंगे ना कि प्याज को हम हल्का सा सॉफ्ट होने देंगे। हल्का सा सॉफ्ट होने के बाद इसमें हम आलू ऐड करेंगे। तो ये देखिए, हल्का सा सॉफ्ट हो गया, मतलब ज़्यादा हमें भूनना नहीं है प्याज को। और ये देखिए, आलू को इस तरीके से कट कर लें तो जो ज़्यादा बड़ा आलू है उसको चार भागों में, जो छोटा उसको दो भागों में अच्छे से धोकर क्लीन करके हमें कढ़ाई में देखिए ऐड कर देना है। अब इसको क्या करेंगे कि हम अच्छे से भून लेंगे, मतलब इसको हमें पाँच से छः मिनट के लिए भूनना है। तो यहाँ पर आप क्या करें कि ढककर भी इसे भून सकते हैं या फिर ऐसे भी इसको भून सकते हैं।
और ये देखिए पाँच से छः मिनट के लिए मैंने इसे भून लिया है। हल्का हल्का सा हमें देखिए आलू में थोड़ा सा कलर चेंज आना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्वादानुसार नमक ऐड कर देना है। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है दो चम्मच नमक। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। नमक के साथ भूनने से क्या होगा कि जो आलू के अंदर है वो नमक का जो टेस्ट है वो चल जाएगा, मतलब फीका फीका सब्जी हमारा नहीं लगेगा। और ये देखिए यहाँ पर मैंने नमक डालकर पाँच मिनट के लिए और भूना है और आप देख ही सकते हो कि इसका जो कलर है हल्का सा और चेंज हो गया है। अब देखिए यहाँ पर आपको डाल देना है एक टमाटर, या फिर आप बारीक डालें या फिर लंबे भागों में कट करके डालें। अब टमाटर को डालने के बाद देखिए अच्छे से ना आपको तीन से चार मिनट के लिए भूनना है, जब तक कि जो टमाटर जो हमने डाला वो अच्छे तरीके से मैश ना हो जाए। और देखिए अब हमें क्या करना है कि जो हमने मसाले तैयार रखे थे बस उसको डाल देना है। अब डाल देंगे यहाँ पर आधा छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, यहाँ डाल देंगे एक छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटे चम्मच मीट मसाला पाउडर, या आधा छोटे चम्मच डाल देंगे हम सब्जी मसाला पाउडर। बस इन सारे मसाले को हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है आलू के साथ। और हमें क्या करना है कि इसे पाँच मिनट के लिए हमें पकाना है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से। अब देखिए पाँच मिनट के बाद यहाँ पर soyabean हम ऐड कर देंगे और इसके साथ भी हम क्या करेंगे ना कि दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये जो हमारे मसाले हैं वो soyabean के साथ अच्छे तरीके से मिल जाए। तो फ्रेंड्स ये जो तरीका मैंने बताया है इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा, मतलब बहुत ही टेस्टी बनेगी। और बस आपका क्या करना है ना कि मसाले को अच्छे तरीके से भूनना है। बस आपको दो से तीन मिनट के लिए soyabean डालने के बाद भूनना है, जब तक कि जो मसाला है कढ़ाई के तले से चिपकने ना लगे तब तक आपको इसको भूनना है। और ये देखिए आप देख ही सकते हैं जो मसाला है बिल्कुल अच्छे तरीके से भून गया है। तो अब हम क्या करेंगे ना कि यहाँ पर पानी ऐड कर देंगे। तो ग्रेवी के अनुसार आप यहाँ पर पानी ऐड करें। अगर आप कम ग्रेवी खाना पसंद करते हो तो कम पानी ऐड करें, ज़्यादा खाना पसंद करते हो तो ज़्यादा ऐड करें। अब क्या करेंगे, ढक्कन से बंद कर देंगे और क्या करेंगे यहाँ के पाँच मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पर इसमें उबाल आने देंगे। और देखिए पाँच मिनट के बाद हाई फ्लेम पर उबाल आने के बाद ढक्कन को हम हटाएंगे फ्रेंड्स। अब आप देख ही सकते हो कितनी अच्छी लग रही है सब्जी, है ना। एक बार हम इसको कलछी से अच्छे तरीके से चला लेंगे। अब क्या करेंगे कि यहाँ पर हम डाल देंगे धनिया पत्ती, बारीक कटी हुई धनिया पत्ती हम डाल देंगे। तो फ्रेंड्स ये आपको लास्ट में ही ऐड करना है, जब समझिए कि ऑलमोस्ट हमारा जो सब्जी है वो बनकर रेडी हो जाए। अब देखिए यहाँ पर एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर आपको ऐड कर देना है। अब यहाँ पर देखिए दो पिंच के करीब आपको डाल देना है यहाँ पर कसूरी मेथी। इसे आप हल्का सा क्रश कर लें हाथों से और इस तरीके से डाल दें, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब क्या करना है कि सारे को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और क्या करना है ना कि दो मिनट के लिए बस आपको लो फ्लेम पर इसको पकाना है, ताकि जो भी हमने धनिया का पत्ती ऐड किया है, कसूरी मेथी, गरम मसाला पाउडर, वो अच्छे तरीके से इसमें घुल मिल जाए, मतलब पूरा टेस्ट इसमें आ जाए। और ये देखिए दो मिनट के बाद हमारा सब्जी फ्रेंड्स बिल्कुल बनकर रेडी हो गया है, आप देख ही सकते हो।
और देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि जो अंदर का आलू है बिल्कुल अच्छे तरीके से पक्का रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स ये मैं बहुत ही सिंपल तरीका आपको बताई हूँ कि आप घर में ही तुरंत मतलब बना सकते हैं इस सब्ज़ी को। और देखिए कितनी आसानी से हमारा जो आलू है बिल्कुल अच्छे तरीके से क्रश हो गया है। तो ये हमारी सुपर टेस्टी और स्वादिष्ट हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है aloo soyabean ki sabji. तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।